तो ये गैज ये एक बल्क और गैज इसे नॉर्मली हमारे गर पर आने वाले 2200 ओल्ड सप्लाई ज़िए जलाते हैं कोच इस तरह से हैं लेकिन गैज क्या होगा अगर में इस बल्क पर 220 ओल्ड सप्लाई की जगत 440 ओल्ड की सप्लाई देदू सो गैज ये सुनने में बहुती ज़्यादा ड्रावना लग रहा हैं और गैज ये बहुती कतरनाट भी हो सकता हैं लेकिन गैज फिर भी आज मैं आपके लिए इस चीज को ट्राई करके जरूर देखूंगा सो गैज लेट्स सी सो गैज जबी आपको जो दो वायर्थ दिख रहे हैं इन पर आ रही है 440 ओल्ड की सप्लाई चले मैं आपको इस मेटर से इनकी वोल्टेज ये करके बताता हूँ सो देख गैज आपने यहाँ पर 425 के सम्तिंग वोल्टेज दिखा रहा है यानि कि लगबग 440 ओल्ड हमारे पास सप्लाई आ रही है सो गैज इस बल्ब को मैंने यहाँ पर रख दिया है और गैज मैं वहाँ पर दूर से बेट करके इस बल्ब को सप्लाई दूँगा ओ शिट गैज देखा आपने जैसे मैंने इस बल्ब पर 440 ओल्ट की सप्लाई दी वैसे ही इस बल्ब का जो फिलामेंट हैं जो कि टंगस्टन का बना होता है वो पूरी तरह से तूट चुका हैं और गैज यह बल्ब अभी फ्यूज हो चुका हैं और गैज यह लगबक एक सेंट के लिए भी नई जला लेकिन गैज मेरे पास यहाँ पर एक बल्ब और भी है तो चली इसको लगा करके देखते हैं और फिर देखते हैं कि इसके साथ क्या होता है लुकेट गैज यह वाला बल्ब है वो बहुर देर तक सर्वायू कर रहा हैं और गैज अभी तक फ्यूज नहीं हो रहा है कि अच्छे को लगा करें चोड़ देते और देखते हैं कि कितनी देर तक जलता है है कि अच्छे कि अच्छे को अच्छे को अज़ है कि अच्छे को यह वोडऻियाग झाल झाल ओ माइग गोड़ गईज लुक एट इस बल्ब की क्या हालत हो चुकी है कि आप बता सकते हैं कि यह एक सो वाट का बल्ब था तो गई जिसका काच और इसके अंदर का जो फिला में ता वो भी पता निकाहाँ जा चुका है पूरी तरह से बल्ब तबाव हो चुका है कि आपने कुछ यह सा होता हैं जब हम किसी बल पर 440 की सप्लाई देते हैं इस वीडियो अच्छे लिए तो एक लेक जुरू शेकर देना और गाई जीसे तरह कोरी मज़दार वीडिश के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत बूला में मिलता हूं आपको उसके नेक्स टूडियो में तब तक के लिए टेक केर